Dhanteras का पर्व दीपावली के पांच दिवसीय उत्सव का पहला दिन होता है और इसे विशेष रूप से धन, समृद्धि और स्वास्थ्य की कामना के लिए मनाया जाता है। यह पर्व कार्तिक महीने की त्रयोदशी तिथि को आता है। Dhanteras मनाने के पीछे कई धार्मिक और पौराणिक कथाएं हैं। Samudra Manthan की कथा सुनिए। पौराणिक कथाओं के अनुसार जब देवताओं और असुरों ने मिलकर Samudra Manthan किया था तो उसमें कई कीमती चीजें निकली। इनमें से एक थी धन्वंतरी भगवान, जो आयुर्वेद के देवता और चिकित्सक माने जाते हैं। धन्वंतरी जी अमृत कलश लेकर Samudra Manthan से प्रकट हुए थे। उनकी उत्पत्ति के दिन को ही Dhanteras के रूप में मनाया जाता है। इस दिन लोग स्वास्थ्य, दीर्घायु और आरोग्य की कामना करते हैं। यमराज और राजा हेम की कथा सुनिए। एक और कथा के अनुसार एक राजा हेम के पुत्र की कुंडली में भविष्यवाणी की गई थी कि उसकी शादी के चौथे दिन उसकी मृत्यु हो जाएगी। जब विवाह के चौथे दिन यमराज उसे लेने आए, तब उसकी पत्नी ने अपने सोने चांदी के गहने और कई दिए जलाकर कमरे के बाहर रख दिए। यमराज की नज़र उस रोशनी और गहनों पर पड़ गई और वह प्रभावित होकर अंदर बिना देखे ही लौट गए। इस तरह राजा के पुत्र की जान बच गई। इसलिए Dhanteras के दिन यमराज के लिए दीप जलाने की परंपरा भी है। खरीदारी और समृद्धि का प्रतीक क्या है जानिए। Dhanteras के दिन लोग विशेष रूप से सोना, चांदी, बर्तन और अन्य धातुओं से बनी चीजें खरीदते हैं। यह मान्यता है कि इस दिन कुछ नया खरीदने से घर में धन और संपत्ति की वृद्धि होती है। इसे लक्ष्मी जी को आमंत्रित करने का प्रतीक माना जाता है। अब जानिए इसका निष्कर्ष और फल। इस प्रकार Dhanteras का पर्व समृद्धि, स्वास्थ्य और परिवार की भलाई के प्रतीक के रूप में मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य माता लक्ष्मी, भगवान कुबेर और भगवान धन्वंतरी की पूजा कर सुख समृद्धि और स्वास्थ्य की प्राप्ति करना है। और कृपया करके हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही जानकारी हम आपको देते रहे।